नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 14 January 2023 कल यानी 14 तारीख के बाद 15 तारीख को मकर संक्रांति मनाई जाएगी। आपको शुभकामनाएं। 14 तारीख के संक्षिप्त पंचांग को जानते हैं। सूर्योदय होगा सात बज के चौदह मिनट पर, सूर्यास्त होगा पांच बज के चौवालीस मिनट पर, वार शनिवार, तिथि कृष्ण पक्ष सप्तमी, नक्षत्र हस्त, अभिजीत मुहूर्त बारह बज के आठ मिनट पीएम से लेकर बारह बज के पचास मिनट पीएम तक, चंद्र राशि कन्या और राहु काल नौ बज के इक्यावन मिनट एएम से ग्यारह बज के दस मिनट पी एम तक। सॉरी, आप राहु काल में सावधानी रखें, शुभ समय में शुभ काम करें। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है तो बहुत बहुत शुभकामनाएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें। मेष राशि, आप परिवार के साथ घूमने फिरने जा सकते हैं। कुंवारों को शादी का रिश्ता मिल सकता है। प्रेम संबंध अच्छे चलेंगे। जीवन साथी के साथ अच्छा वक्त बिताएंगे। स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखिएगा, ठंड से बचिएगा, एलर्जी से बचिएगा। छोटी मोटी परेशानियां बनी रहेंगी, सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। वृषभ राशि, संतान की तरफ से खुशियां मिलेंगी, लाभ प्राप्त होगा। अतिरिक्त लाभ होने की संभावना है। धन लाभ कहीं से हो सकता, कहीं से कैश की प्राप्ति हो सकती है। प्रेमी प्रेमिका का प्यार बना रहेगा, मिलने जुलना लगा रहेगा। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। जो लोग नौकरी पेशे में हैं कोई अच्छी खबर मिल सकती है। जीवन साथी से प्यार बना रहेगा। लड़ाई झगड़े कलह कलेश घर के कम होंगे। पिता की सेहत में सुधार होगा। मिथुन राशि, आज का दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। बच्चों की ओर से शुभ समाचार मिलेगा। प्रेम संबंध में सफलता मिलेगी। कोई नया प्रेम संबंध स्थापित हो सकता है। आप अपना कार्य पूर्ण ईमानदारी से करेंगे। आप जुए सट्टेबाजी इन सबसे दूर रहिएगा। आपका दिन सौभाग्य का है। बच्चे पढ़ाई लिखाई से थोड़ा दूर रहेंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। नौकरी में उन्नति होगी। कर्क राशि, आपका दिन अच्छा बीतेगा। हर्ष और उल्लास और आपसी तालमेल से आप दिन को बहुत बेहतर बनाएंगे। गुप्त रास्तों से धन की प्राप्ति होगी। आप घर या प्लॉट खरीदना चाहते हैं तो अच्छा सौदा मिल सकता है। आप सभी क्षेत्रों में जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करेंगे। बच्चे आज थोड़े से ज्यादा शरारती होंगे। सिंह राशि, आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। आपको अपनी हिम्मत और अथक प्रयासों से सभी कामों में सफलता पानी होगी। छोटे भाई बहन का साथ मिलेगा। बच्चों को की तरफ से शुभ समाचार मिलेगा। प्रेम संबंध ठीक रहेंगे। व्यापार में पैसा लगा सकते हैं, लेकिन सावधानी पूर्वक। गलती की तो पैसा फंस भी सकता है। यारी दोस्ती में पैसा ना फंसाएं। कन्या राशि, आज कड़ी मेहनत करने का दिन है। आप अपना लक्ष्य प्राप्ति के लिए आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। आपके भाई बहन से आपके संबंध ठीक बने रहेंगे। धन का निवेश सोच समझ कर करें। शुभ समय नहीं है, जोखिम मत उठाइएगा। पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। बच्चों की पढ़ाई लिखाई तभी होगी जब वो सही लक्ष्य बनाकर पढ़ेंगे। बोलचाल में अभद्र भाषा का प्रयोग न करें। गपशप से दूर रहें। बात करेंगे तुला राशि की। आज एक अच्छा दिन है। विद्यार्थी एकाग्रचित होकर अध्ययन में लगे रहेंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। आत्मविश्वास से आप काम करेंगे, खूब धन कमाएंगे। नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। आप विवाहित हैं तो आपको आपके बच्चों का साथ मिलेगा।
रिश्तेदार और पड़ोसियों की तरफ से विवाह का प्रस्ताव मिल सकता है। कुंवारों को जीवन साथी से रिश्ते अच्छे रहेंगे। अच्छा दिन है। वृश्चिक राशि, आज आपका उत्साहवर्धन किया जा सकता है। आपके आत्मविश्वास में कुछ कमी रहेगी, आपका खर्चा हो सकता है। खान पान के मामले में सावधान रहे। जीवन साथी से लड़ाई हो सकती है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई सही नहीं चलेगी। लंबी यात्राएं फायदेमंद नहीं रहेंगी। वृश्चिक राशि, आज आपका उत्साहवर्धन किया जा सकता है। आपके आत्मविश्वास में कुछ कमी रहेगी, आपका खर्चा बढ़ सकता है। खान पान के मामले में सावधान रहें। आर्थिक नुकसान हो सकता है। जीवन साथी से नाराजगी हो सकती है। बच्चे पढ़ाई लिखाई में अपना समय बर्बाद करेंगे। होमवर्क पूरा नहीं होगा और स्कूल में टीचर की डांट आने वाले दिनों में पड़ सकती है। धनु राशि, अधिक धन कमाएंगे, सपने पूरे होंगे। जीवन साथी के साथ रोमांटिक मूड में रहेंगे। भाई बहन का साथ मिलेगा। पैसा जोड़ने का दिन है, पैसा कमाने का दिन है। मकर राशि, आपको आपके अधिकारियों से अच्छी खबर मिलेगी, सीनियर लोगों से अच्छी खबर मिलेगी। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। विदेश जाने का कोई काम पूरा हो सकता है। बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी नहीं रहेगी। जीवन साथी से रिश्ते अच्छे रहेंगे। बच्चों का साथ न मिलने की वजह से, बच्चों की बुरी आदतों की वजह से थोड़ा परेशान रहेंगे। धन का ध्यान रखिएगा, व्यर्थ का धन खर्च मत करिएगा, आमदनी बढ़ेगी। कुंभ राशि, आज आपको सफलता मिलने वाली है। आपकी संतान उन्नतिशील प्रगतिशील होगी। बच्चे पूरी एकाग्रता और आत्मविश्वास से पढ़ाई लिखाई करेंगे। आपके संबंध आपके प्रेमी प्रेमिका से, पति पत्नी से अच्छे बने रहेंगे। यह समय सट्टेबाजी में निवेश करने के लिए श्रेष्ठ है। कुल मिलाकर सभी क्षेत्रों में सफलता मिलेगी। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा और आप खुश रहेंगे। मीन राशि, बहुत दिनों से रुके हुए धन को प्राप्त कर पाएंगे। सट्टेबाजी में धन का निवेश कर सकते हैं। एक अच्छा दिन बीतेगा। जरूरतमंद लोगों की सहायता करें। गाड़ी वाहन चलाते समय सावधानी रखें। कोई दुर्घटना घटित हो सकती है। जल्दबाजी में कोई निर्णय न ले। आपको आपके बच्चों का सहयोग मिलेगा। हनुमान जी की उपासना और शिव जी की उपासना करिए दिन। अगर संभव है तो सुबह या शाम हनुमान जी के मंदिर या शिव जी के मंदिर जाकर आप प्रार्थना कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। नहीं तो आप घर बैठकर भी हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं। अगले दिन मकर संक्रांति है। मकर संक्रांति एक शुभ पर्व है। हिंदू धर्म में इसको बहुत विशेष स्थान दिया गया है, तो आप, आपके लिए मौका है, इस मौके से चूकिएगा नहीं। मकर संक्रांति वाले दिन चुपचाप एक उपाय कर लें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जीवन भी सफल और मृत्यु भी सफल। मकर संक्रांति वाले दिन ताजा भोजन या ताजी हरी घास या चारा गाय को खिलाने से जीवन के सभी कष्ट मिट जाते हैं, क्योंकि गाय में 33 करोड़ देवी देवता का वास है और गाय का आशीर्वाद यानी सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलना। ये छोटा सा उपाय आपकी किस्मत को बुलंदियों पर ले जा सकता है। पवित्र नदी सरोवर में स्नान करने से मोक्ष की प्राप्त होती है। मृत्यु के बाद मोक्ष मिलता है। बैकुंठ धाम में श्री हरि विष्णु के चरणों में स्थान मिलता है और जब तक जीवित रहते हैं भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है और समस्याओं का अंत होता है। तो दो काम चुपचाप कर लें, आनंद आ जाएगा। और दान पुण्य करते रहिएगा। जितना दान करेंगे उतना आपको शुभ परिणाम आने वाले वक्त में मिलेंगे। नास्तिक मत बनिएगा। और एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी दर्शकों से, सर्दी है, आप बीमार हैं, कुछ भी है, आज के दिन स्नान जरूर करिएगा, चाहे कम नहाइएगा, नहीं नदी में नहा सकते, नहीं सरोवर है, एक ढक्कन गंगा जल पानी में मिला के नहा लीजिए। कम से कम नहाइए, लेकिन नहाइएगा जरूर। ये नहीं कि बिस्तर पे पड़े हुए हैं, इस बात का जरूर ध्यान रखिए। हाँ, जो बहुत बीमार है, जिनको डॉक्टर ने मना किया है, उनकी एक अलग बात है। आलस मत दिखाइएगा। और साल में कुछ ही दिन होते हैं जब सुबह उठकर स्नान किया जाता है, तो आज थोड़ा सा जल्दी उठ जाइएगा। एक, एक आध दिन उगते सूरज को आप भी देख लें तो क्या बिगड़ जाएगा आपका, किस्मत चमक जाएगी। करके देखिएगा, बहुत मजा आएगा। बाकी आप खुश रहें, प्रसन्न रहें। अगर आपकी जन्म कुंडली में सब ग्रह बढ़िया है तो आने वाला हर वक्त आपके लिए बढ़िया है। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे खराब है तो हर वक्त खराब है। तो अपने सितारों को मजबूत बनाने के लिए, सितारों को अच्छा करने के लिए दिए गए नंबरों पर फोन करें, अपनी जन्म कुंडली बनवाएं, मुझसे बात करें और अपनी जिंदगी को बदल दें। देखिए, एस्ट्रोलॉजर अगर चाहे, अगर अच्छा एस्ट्रोलॉजर अगर चाहे तो आपकी, आप में से जो भी लोग देख रहे हैं, अगर आपकी किस्मत काले कोयले से लिखी हुई है ना, तो उसको स्वर्ण अक्षरों से लिख सकता है। लेकिन इसके लिए दो काम करने पड़ेंगे। पहला काम, आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा। दूसरा काम, हम जो बताएं वो आपको मानना पड़ेगा। बस दो काम और निशाने पे गोली लग जाएगी। मिलाइए फोन, बदलिए अपनी किस्मत। नमस्कार।